हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल anyexam में। गाइस, जैसा कि आपको पता है, हमने लास्ट वीडियोस में परसेंटेज चैप्टर को कंप्लीट कर लिया था। तो आज से हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं जो कि है आपका RATIO and PROPORTION। तो ये RATIO and PROPORTION का टाइप वन है। टाइप वन में RATIO and PROPORTION के किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा हमारे चैनल को anyexam इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। साथ ही दोस्तों, ये हमारा फेसबुक ग्रुप है, इस ग्रुप का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे साथ इस ग्रुप में जुड़ सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो नया चैप्टर है आज RATIO and PROPORTION में टाइप वन में किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में, तो उसको हम डिस्कस करते हैं और देखते हैं कैसे उनको आपको टैकल करना है और कैसे उनको सॉल्व करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा बनता है टाइप वन में वो ये बनता है, ये डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटेड क्वेश्चंस होते हैं, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। जैसे six fifty is distributed among A B C. Question में हमें कह रहा है कि हमें छः सौ पचास रुपये को डिस्ट्रीब्यूट करना है किसके बीच में, ए बी एंड सी के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना है, और सच that इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है कि A gets twenty five percent less than B, A को बी से कितना परसेंट कम मिले, पच्चीस परसेंट कम मिले। B gets one by third less than C, B को सी से एक बटा तीन कम मिले। और find the individual amount of A B C, A B C की हमें अलग अलग अमाउंट बतानी है कि कितनी होगी। जिस प्रकार क्वेश्चन में कह रहा है कि छः सौ पचास रुपये को ए बी सी में इस प्रकार वितरित किया जाए कि ए को बी से कितना परसेंट कम मिले, पच्चीस परसेंट कम मिले, और लेकिन बी को सी से कितना कम मिले, वन बाई थ्री कम मिले, और ए बी सी की अलग अलग राशि हमें यहाँ पर बतानी है। तो इस क्वेश्चन को सबसे आसान तरीका इस तरह के क्वेश्चन को करने का, टैकल करने का क्वेश्चन सॉल्यूशन क्या है कि आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम चलें तो ए को कितना मिलना चाहिए, ए को ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस मिलना चाहिए किससे, बी से। तो पहले हम RATIO बना लेते हैं इनकी। जैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर हम बात करें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होता है, हम सबको पता है कि कितना होता है, वन बाय फोर होता है, यानी कि चार पे एक कम किसको मिलेगा, फोर पे एक वन लेस किसे मिलेगा, ए को मिलेगा। तो यहाँ से अगर हम ए RATIO बी बनाएं तो अगर बी को चार मिल रहे हैं, फोर रुपीज़ मिल रहे हैं, फोर RATIO मिल रही है, तो ए को क्या मिलेगा, चार पे एक कम, यानी कि ए को मिलेगा थ्री। ये ए RATIO बी हो गया। फिर बी RATIO सी की बात करें तो one by third less than B को कितना मिलेगा, वन बाय थर्ड मिलेगा किसका, one by third less than C, यानी कि तीन पे एक कम, कितना कम, तीन पे एक कम, तीन से एक कम किसको मिलेगा, बी को मिलेगा। यानी कि अगर हम बी RATIO सी बनाते हैं तो अगर सी को हमारे पास थ्री मिल रहा है तो थ्री पे एक कम, यानी कि बी को कितना मिलेगा, टू मिलेगा। तो यहाँ से हम क्या निकाल लेते हैं, यहाँ से हम A ratio B ratio C को फाइंड कर लेते हैं कि A ratio B ratio C है कितनी। तो जब हमने यहाँ से निकाला तो A ratio B ratio C, ठीक है, इस तरह से हम इसको फाइंड कर ले। मैं ऊपर कर रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें पता लगा कि A ratio B ratio C क्या है। तो ए RATIO बी कितना है हमारे पास, थ्री RATIO फोर, जैसा कि हमें दिया गया है, और बी RATIO सी क्या है हमारे पास, बी RATIO सी है हमारे पास टू RATIO थ्री। तो हमने इसको इस तरह से रख लिया।
तो इसको RATIO को बनाने का तरीका क्या होता है कि यहाँ पर हमारे पास ब्लैंक स्पेस है, इधर हमने क्या देखा कि यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसके लेफ्ट साइड में हमने देखा कि लेफ्ट साइड में क्या है, फोर है, तो यहाँ भी क्या आ जाएगा हमारे पास, फोर आ जाएगा। फिर यहाँ भी ब्लैंक स्पेस है और इसके राइट साइड में हमने देखा तो क्या है, टू है, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और उसके बाद हमने क्या करना है, अगर ऐसे जब हमने लिख लिया तो इसे करके हमने मल्टीप्लाई करते हैं। थ्री टू ज़ा कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, फोर टू ज़ा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, एंड थ्री फोर ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। आगे RATIO कटती है तो हम RATIO को कटिंग कर देंगे, यानी कि टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। ये आपके पास क्या आ जाएगी, RATIO आ जाएगी इनकी कि किसकी, A ratio B ratio C की यहाँ पर ये RATIO आ गई। तो हमें पता लग गया कि A ratio B ratio C कितना निकला हमारे पास, three ratio four ratio six ये हमारे पास आ गया। अब हमें अलग अलग अमाउंट निकालनी है तो अलग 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 हम इसे डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, यहाँ पर अगर हम तीनों की ऐड करें कितना बनता है, six plus four ten, ten plus three कितना हुआ थर्टीन, तो टोटल कितना बनता है थर्टीन। तो हम कह सकते हैं कि थर्टीन यूनिट जो हैं उनकी एक्चुअल वैल्यू कितनी है, सिक्स फिफ्टी। तो यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, वन यूनिट की। वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, thirteen, six fifty divide by thirteen, तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा। फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर हमारे पास आ गया वन यूनिट की वैल्यू। अब अलग अलग हम निकाल लें, यानी कि अगर हम ए की वैल्यू निकालें तो ए के कितना हमारे पास, अगर तो ए की वैल्यू कितनी है, यानी कि ए की यूनिट कितनी है थ्री, तो फिफ्टी इंटू में थ्री, तो ए को कितने रुपये मिले, वन फिफ्टी रुपीज़ मिले। उसी तरह से हम बी का निकाल लेते हैं, बी को कितने मिले, फिफ्टी इंटू में बी की RATIO कितनी है फोर, तो five into fifty into four कितना हुआ हमारे पास टू हंड्रेड, तो बी को कितने मिले, टू हंड्रेड रुपीज़ मिले। उसी तरह हम सी का निकाल लेंगे तो सी का कितना आ जाएगा फिफ्टी, सी की RATIO कितनी है सिक्स, तो सी को कितने मिले थ्री हंड्रेड यहाँ पर रुपीज़ मिले सी को। तो ये अलग अलग हमने यहाँ पर पैसे निकाल लिए, रुपीज़ निकाल लिए इनकी। तो एक बार फिर से देख लेते हैं क्वेश्चन कैसे हमने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट किया कि ट्वेंटी फाइव परसेंट था हमारे पास वन बाई फोर, यानी कि चार से एक कम किसको मिलेगा, बी को मिलेगा, यानी कि अगर बी को ए को मिलेगा, अगर ए बी को फोर मिल रहे हैं तो ए को कितना मिलेगा, चार पे एक कम, यानी कि थ्री मिलेगा। फिर बी RATIO सी की बात करें तो बी को कितना कम मिलेगा, वन बाय थर्ड कम मिलेगा, यानी कि अगर सी को थ्री मिल रहा है तो थ्री पे एक कम किसको मिलेगा, बी को, तो बी की आ जाएगी टू। तो यहाँ से A ratio B ratio C हमने निकाल ली, तो A ratio B ratio C कितना आया, six ratio three ratio four ratio six आ गया। तो टोटल जब हमने ऐड किया तो थर्टी बना, एक्चुअल में कितना था सिक्स फिफ्टी, वहाँ से हमने क्या करा अलग अलग पर्सनस की यहाँ पर वैल्यू निकाल ली, रुपीज़ निकाल ली। तो इस क्वेश्चन को इस तरह से टैकल करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारे पास। Next question is four six double zero, छियालीस सौ रुपये को डिस्ट्रीब्यूट करना है अमंग ए बी सी में, ए बी सी में डिस्ट्रीब्यूट करना है such that B gets twenty percent less than A, B को क्या मिले बीस परसेंट कम मिले किससे, ए से, and B gets B gets one by third less than B, B को किससे कम मिले, B gets one by third less than C, और बी को सी से कितना कम मिले वन बाई थर्ड, बी को ए से वन ट्वेंटी परसेंट कम मिलना चाहिए और सी से कितना कम कम मिलना चाहिए वन बाई थर्ड कम मिलना चाहिए। And but D gets ten hundred by three percent more than C, लेकिन डी को सी से कितना ज़्यादा मिले hundred by three percent more, ये ज़्यादा मिले डी को सी से।
Find the sum of B and C together, B and C का जोड़ क्या होगा हमें ये बताना। तो फिर से वही RATIO की बात, अगर हम RATIO की बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता है कि ट्वेंटी परसेंट यानी कि बीस परसेंट, बीस परसेंट कितना होता है हमारे पास, वन बाई फाइव होता है, यानी कि पाँच पे एक कम, ठीक है ना, ट्वेंटी परसेंट लेस लिखा हुआ है, तो पाँच पे एक कम किसको मिलेगा, बी को मिलेगा। B gets twenty percent less than A, B को ए से बीस परसेंट कम मिलता है, यानी कि पाँच पे एक कम किसको मिलेगा, बी को। तो यहाँ से हमने किसकी RATIO बनाई, ए RATIO बी बनाई। तो यहाँ से जब हम ए RATIO बी बनाएंगे तो अगर ए को पाँच मिलता है तो पाँच पे एक कम, यानी कि बी को कितना मिलेगा, चार मिलेगा। उसी तरह से फिर आता है हमारे पास बी RATIO सी, यानी कि बी को कितना कम मिल रहा है सी से, वन बाय थर्ड, तो एक बटा तीन, यानी कि तीन पे एक कम किसको मिल रहा है, बी को। तो बी RATIO सी की बात करें तो अगर सी को तीन मिल रहा है तो बी को कितना मिलेगा, तीन पे एक कम, यानी कि बी को मिलेगा दो RATIO दो मिलेगा, तो ये कितना हो जाएगा, दो RATIO तीन हो गया। फिर सी RATIO डी की बात करें तो डी को कितना मिल रहा है, hundred hundred by three percent more than C, तो हंड्रेड बाई थ्री परसेंट कितना होता है, अगर हम हंड्रेड बाई थ्री परसेंट निकालेंगे तो ये कितना आएगा, वन बाई थ्री आएगा, यानी कि तीन पे एक ज़्यादा, तीन पे एक ज़्यादा किसको मिल रहा है, डी को मिल रहा है। तो यहाँ पर सी RATIO डी कितना आ जाएगा, यानी कि अगर सी को थ्री मिल रहा है तो डी को कितना मिलेगा, तीन पे एक ज़्यादा, तो ये कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो इस तरह से पहले हमने ये RATIO बना ली, ठीक है ना। एक बार फिर से देख लेते हैं कैसे हमने RATIO बनाई है। ए को कम, ए कह रहा है कि बी गेट्स, कह रहा है कि बी को ए से बीस परसेंट कम मिलता है, तो अगर ए को पाँच मिल रहा है तो इस पर एक कम किसको मिलेगा, बी, बी को मिलेगा। बी को सी से एक बटा तीन कम मिलता है, यानी कि अगर सी को तीन मिल रहा है तो बी को क्या मिलेगा, इस पर एक कम, तो बी को क्या मिलेगा, दो मिलेगा। फिर डी को सी से कितना ज़्यादा मिलता है, सौ बटे तीन प्रतिशत ज़्यादा मिलता है, तो डी को ज़्यादा मिल रहा है, यानी कि अगर सी को तीन मिल रहा है तो डी को एक ज़्यादा कितना मिलेगा, चार मिलेगा। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, A ratio B ratio C यहाँ से हम निकाल लेते हैं। तो A ratio B ratio C ratio D, ये चारों RATIO हम निकाल लेंगे। तो ए RATIO बी हमें पता है कितनी है, फाइव RATIO फोर है। बी RATIO सी हमें पता है कितनी है, टू RATIO थ्री है, और सी RATIO डी हमें पता है कितनी है, थ्री RATIO फोर है। अब यहाँ देखते हैं कि हम ब्लैंक स्पेस कहाँ कहाँ पर है। एक ब्लैंक स्पेस यहाँ पर है और एक ब्लैंक स्पेस यहाँ पर है। तो यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है तो इसके हमने लेफ्ट साइड में देखा तो फोर है, तो यहाँ भी फोर आ जाएगा और यहाँ भी क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है, इसके लेफ्ट साइड में देखा थ्री है तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा। यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है और यहाँ भी, सॉरी यहाँ पर ब्लैंक स्पेस नहीं है, यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है, इसके राइट साइड में हमने देखा कितना है, टू है, तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है और यहाँ भी क्या है, ब्लैंक स्पेस है, इसके राइट साइड में देखा थ्री है तो यहाँ भी थ्री आ जाएगा और यहाँ भी कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो ये इस तरह से ये RATIO बन गई हमारे पास। इसको हमने, अब हमने क्या करना है, इसको ऊपर से नीचे ऐसे मल्टीप्लाई करना है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव टू ज़ा टेन इंटू थ्री कितना हुआ, थर्टी हो गया। RATIO टू फोर ज़ा एट, एट इंटू थ्री कितना हुआ, ट्वेंटी फोर हुआ। फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स हो गया ये, और ये फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ये कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो गया। इसकी जब हम आ, कटिंग करेंगे तो सिक्स पे कैंसिल हो जाएगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स एंड सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। आगे कैंसिल नहीं होगा, यानी कि हमें पता लग गया कि A ratio B ratio C ratio D कितना आ गया हमारे पास। तो इन सब की अगर हम RATIO फाइंड कर, करी हमने तो कितना आया, फाइव RATIO Four ratio six ratio eight आ गया। और यहाँ पर अगर हम टोटल करते हैं इनका तो कितना आ जाएगा, छः प्लस चार कितना हुआ दस, पाँच पंद्रह और आठ कितना हो गया हमारे पास, ये तेईस हो गया। यानी कि टोटल यूनिट कितनी होगी, ट्वेंटी थ्री यूनिट्स हो गया। यानी कि कुल मिला के जो उनके पास पैसा है यूनिट्स में वो कितना है, ट्वेंटी थ्री रुपीज़ है। और पता है हमें ट्वेंटी थ्री यूनिट्स हैं और ट्वेंटी थ्री यूनिट की जो एक्चुअल वैल्यू है वो कितनी हमें दे रखी है, वो दे रखी है फोर सिक्स डबल ज़ीरो, छियालीस सौ रुपये दे रखी है। तो एक यूनिट की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, छियालीस सौ बटे तेईस कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगी। हमें क्या निकालना है, बी एंड सी का पैसा टुगेदर, बी एंड सी को कितना मिला एक साथ, यही निकालना है हमने कि बी और सी का एक साथ योग ज्ञात कीजिए। तो बी और सी की रेशो कितनी है, फोर रेशो सिक्स है, यानी कि टेन यूनिट की हम वैल्यू निकाल लें, क्योंकि हमें बी और सी निकालना है। तो बी प्लस सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से, एक यूनिट की वैल्यू दो सौ आई है तो हमें कितने की वैल्यू निकालनी है, दस की। तो टेन इंटू में टू हंड्रेड कितना हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा। यानी कि बी और सी का कुल मिला के जो योग है वो कितना है, दो हज़ार रुपये यहाँ पर बी और सी का है। अब अलग अलग भी निकाल सकते हैं, ए बी सी डी का भी निकाल सकते हैं अलग अलग। तो क्वेश्चन में जो मर्जी पूछ ले अब आप फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से होना था। हम एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं जो थोड़ा सा डिफरेंट है इससे, उसको कैसे करना है वो हम अगले क्वेश्चन में देखते हैं। तो उम्मीद आपको ये चीज़ समझ आ रही होगी। गाइज अगर समझ आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिएगा वीडियो को, और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो लास्ट क्वेश्चन हमारे पास इसका टाइप वन का वो कुछ इस तरीके से है कि छप्पन सौ is distributed among A B C D. कितना रुपया डिस्ट्रीब्यूट किया गया, छप्पन सौ रुपये डिस्ट्रीब्यूट किए गए फाइव सिक्स डबल जीरो कितने में, ए बी सी डी में। Such that when rupees forty sixty seventy thirty, यानी कि ए में से थर्टी, बी में से सिक्सटी और सेवन में से सॉरी सी में से सेवेंटी और डी में से कितना थर्टी रुपीज़ को सब्ट्रैक्ट किया जाए इनमें से, तो रेशो कितनी बनती है, four ratio six ratio five ratio three बनती है। फाइंड द इनिशियल अमाउंट, यानी कि कुल मिला के इनिशियल अमाउंट कितनी थी हमें ये बतानी। इनिशियल अमाउंट मतलब ए बी सी डी की अलग अलग अमाउंट हमें बतानी है क्या थी। छप्पन सौ रुपये को डिस्ट्रीब्यूट किया ए बी सी डी में, कितने रुपये को डिस्ट्रीब्यूट किया गया ए बी सी डी में, इस बी के बीच इस तरह वितरित किया जाए कि जब उनमें से यानी कि ए में से कितना रुपये घटाया जाए चालीस, बी में से घटाया जाए कितना साठ, सी में से घटाया जाए कितना सत्तर और डी में से कितना घटाया जाए तीस, तो रेशो क्या अनुपात बन जाए चार रेशो छः रेशो पाँच रेशो तीन बन जाए। तो, तो ये रेशो जो जो ये रेशो बनी है ये वाली, ये रेशो कब बनी है, जब ये सारे रुपये उनमें से घटाए गए हैं उसके बाद बनी। तो रेशो क्या बनी है हमारे पास, A ratio B ratio C ratio D. तो अनुपात क्या बना है, चार रेशो छः रेशो पाँच रेशो तीन, ये अनुपात बना। और ये अनुपात कब बना है, जब अलग अलग उनमें से पैसे घटाए गए हैं। तो यहाँ से हम बात करें तो अलग अलग पैसे घटाए, मतलब ए में से तीस घटाया, इस तरह से है, ए में से चालीस घटाया, बी में से साठ घटाया, सी में से सत्तर और डी में से कितना तीस। तो यहाँ से टोटल करें तो टोटल कितना आता है, टोटल आता है हमारे पास ये अट्ठारह, यानी कि टोटल कितना अट्ठारह यूनिट आया। ये कब आया, जब ये पैसे घटा दिए गए।
तो छप्पन सौ में से घटाएं ये पैसे, तो पहले हम छप्पन सौ में से पैसे घटा देते हैं अलग अलग। तो छप्पन सौ रुपये डिस्ट्रीब्यूट करने थे, तो ए में से कितना घटाया, चालीस रुपये, बी में से कितना घटाया, कितना, साठ रुपये, तो ये पूरे में से घट जाएंगे। फिर कितना घटाया सी में, सत्तर रुपये, और डी में से कितना घटाया, तीस रुपये। तो इन सबको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो छप्पन सौ में सारा कुछ जो माइनस हो जाएगा, तो यानी कि छप्पन सौ में से कितना माइनस हो जाएगा, इन सबको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ रुपये छप्पन सौ में से माइनस हो जाएंगे। तो दो सौ रुपये छप्पन सौ में से माइनस हो जाएगा, कितने रह गए, चौवन सौ। तो यानी कि चौवन सौ रुपये को डिस्ट्रीब्यूट करना हमने अब, ठीक है ना, चौवन सौ रुपये को डिस्ट्रीब्यूट करा हमने और चौवन सौ को जो बांटा वो इस रेशो में बट गए। यानी कि अट्ठारह यूनिट जो आया था हमारे पास, अट्ठारह यूनिट, इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी थी, चौवन सौ रुपये है। इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी है, चौवन सौ। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, एक यूनिट की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास तीन सौ, अट्ठारह तीन चौवन होता है। अब हमें बताना है कि अलग अलग पैसा, यानी कि प्रारंभ में कितनी अमाउंट थी। तो अगर हम ए की बात करें, एज अमाउंट, ए के पास कितना पैसा था, तो एक की वैल्यू अगर तीन सौ आई है तो हम पहले क्या करेंगे, चार की, ए के पास कितना यूनिट है, चार है ना, चार यूनिट, तो हम पहले किसकी वैल्यू निकालेंगे, चार की। तो चार गुणा में तीन सौ कितना हो जाएगा, ये बारह सौ। ये बारह सौ कब आया, जब उसमें से कितना घटा दिया गया था, चालीस। तो इसमें हम क्या करेंगे, चालीस और ऐड कर देंगे। तो ए के पास स्टार्टिंग में कितना था, बारह सौ चालीस रुपये थे ए के पास स्टार्टिंग में, शुरुआत में। उसी तरह से हम किसका निकालेंगे अब, बी का, बीज अमाउंट। तो बी की अमाउंट, बी की यूनिट कितनी है, बी का RATIO कितना है, छः है, बी का RATIO कितना है, छः, तो छः गुणा में तीन सौ कितना आ जाएगा, ये अट्ठारह सौ। ये अट्ठारह सौ कब आया होगा, जब बी में से साठ रुपये घटा दिए होंगे। तो हम क्या करेंगे, साठ रुपये वापस जोड़ देंगे, तो बी के पास स्टार्टिंग में कितने रुपये थे, अट्ठारह सौ साठ रुपये। उसी तरह से सी की अमाउंट निकालते हैं, तो सी की अमाउंट कितनी आ जाएगी, सी की RATIO कितनी है, पाँच है, सी की RATIO कितनी है, पाँच, तो पाँच गुणा में तीन सौ कितना हुआ, पंद्रह सौ। ये पंद्रह सौ कब आए होंगे, जब सी में से कितने रुपए घटा दिए होंगे, होंगे सत्तर, तो सत्तर और ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ सत्तर आ जाएगा। उसी तरह से एक लास्ट आ गया हमारे पास डी की, तो डी की अमाउंट कितनी आएगी हमारे पास, डी की RATIO कितनी है देख लेते हैं। तो डी की RATIO कितनी है हमारे पास, तीन है, तो तीन गुणा में कितना, तीन सौ, तो तीन गुणा में तीन सौ कितना हुआ, नौ सौ। और इसमें ये नौ सौ कब आए होंगे, जब डी में से तीस रुपये घटा दिए गए होंगे, तो दोबारा ऐड कर देते तो कितना आ गया, यानी कि शुरुआत में डी के पास कितने थे, इतने इतने रुपये इनके पास थे, ठीक है ना। ये स्टार्टिंग का आगे हमसे यही पूछ रहा था कि इनिशियल अमाउंट बता दो क्या। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था आपने। आ, तो ये RATIO का हमारे पास फर्स्ट टाइप थे क्वेश्चंस के, पहला टाइप किस तरह के क्वेश्चन RATIO and PROPORTION में बनते हैं। आगे और भी बहुत सारे टाइप्स है, तो आ, हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा ताकि आपका SSC CGL तक जो भी आपका एग्जाम आएंगे SSC के, उन सब के लिए आपकी प्रिपरेशन बहुत बेहतरीन तरीके से हो जाए। तो वन बाय वन हम टाइप को कवर कर रहे हैं। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को anyexam इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में टाइप टू में। अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.